Pregnancy time में केसर वाला दूध पीना कब से स्टार्ट करना चाहिए, कैसे दूध बनाना चाहिए ये वाला, कितने रेशे डालने हैं, कब दूध ये पीना है, क्या-क्या फ़ायदे हैं, ये सारे सवाल जो हैं हमारे पास काफ़ी दिनों से आ रहे थे। तो आज इस वीडियो में हम आपको बना कर दिखाएंगे कि केसर वाला दूध आप pregnancy टाइम में कैसे बना सकते हैं, इसके क्या फ़ायदे हैं, कौन से महीने से लेना आपको स्टार्ट करना है। पहले जानते हैं केसर वाला दूध pregnancy टाइम में पीने से क्या-क्या फ़ायदे होते हैं और किन चीज़ों का आपको ध्यान रखना है। नंबर वन, देखिए अगर आप pregnancy टाइम में केसर वाला दूध पीते हैं तो आपको नींद अच्छी आती है। कई बार प्रेग्नेंट लेडीज़ को ये प्रॉब्लम होती है कि उनको नींद नहीं आती रात के टाइम पे, तो अगर आप केसर वाला दूध पियेंगे तो आपको नींद अच्छी आएगी। नंबर टू, अगर आपको पेट में जो है क्रैम्प्स उठते हैं एकदम से तो उसमें भी आराम देता है। नंबर थ्री, अगर आप केसर वाला दूध पीते हैं तो आपके नॉर्मल डिलीवरी के चांसेस जो हैं बढ़ जाते हैं। नंबर फोर, केसर वाला दूध अगर आप पीते हैं तो इससे आपके होने वाले बच्चे की और आपकी स्किन भी जो है अच्छी होती है। नंबर फाइव, केसर वाला दूध अगर आप pregnancy टाइम में पी रहे हैं तो इससे आपका बीपी कंट्रोल में रहता है। केसर वाला दूध पीने से आपकी मांसपेशियां यानी मसल्स भी स्ट्रांग होती हैं। अगर आपको pregnancy टाइम में बहुत ज़्यादा मूड स्विंग्स रहते हैं और एकदम जो है स्ट्रेस आप ज़्यादा लेते हैं तो केसर वाला दूध आपको इस चीज़ में भी आराम देता है। तो चलिए बनाते हैं केसर वाला दूध। तो फ्रेंड्स, केसर का दूध बनाने के लिए सबसे पहले हमें चाहिए ये एक ग्लास दूध। ये उबला हुआ है और pregnancy में ध्यान रखें कि हमेशा आपको जो है पेस्चराइज दूध ही पीना चाहिए। अब हम ये ऐसा एक पैन ले लेंगे, इसको गैस पर रखते हैं, इसमें हम डाल देंगे एक ग्लास दूध। गैस ऑन कर लेते हैं। अब इस दूध में हम देखिए ये जो आपको दिख रहा होगा, ये जो केसर के रेशे हैं, ये चार रेशे हैं, इतने बड़े ही रेशे जो हैं आपको यूज़ करना है। केसर यूज़ करते हुए ध्यान रखें कि ये जो केसर है ये अच्छी क्वालिटी का होना चाहिए और इसकी एक्सपायरी डेट भी आप हमेशा चेक करें। अब इसको हम दूध में डाल देंगे, इसको थोड़ा सा चला देते हैं दूध को। नेक्स्ट हम लेंगे ये एक चम्मच चीनी। एक गिलास दूध में एक चम्मच चीनी जो है काफ़ी है। आप चाहें तो इसमें चीनी के अमाउंट को कम या ज़्यादा भी कर सकते हैं, या बिना चीनी के पीना चाहें तो बिना चीनी के भी पी सकते हैं। ये भी हम इसमें डाल देंगे। सब चीज़ें डालने के बाद इसको अच्छे से मिलाते रहेंगे और गैस जो है एकदम लो फ्लेम पे हमको रखना है। जब तक दूध का कलर जो है चेंज ना हो जाए तब तक हम इसको धीमी आंच पे पकाएंगे। फ्रेंड्स, pregnancy टाइम में केसर दूध के बहुत सारे फ़ायदे हैं, जैसे मैंने आपको वीडियो में बताया। और फ्रेंड्स, ये जो केसर दूध है ना, ये आपको लिमिटेड अमाउंट में पीना चाहिए। इसको आप पीना स्टार्ट कर सकते हैं चौथा महीना जब आपका ख़त्म हो जाए और पाँचवें महीने की शुरुआत हो तब से पीना आप इसको स्टार्ट कर सकते हैं। और इसको आपको जो है रात को सोने से पहले पीना चाहिए, तो इसके आपके बहुत सारे फायदे मिलेंगे। देखिए अब दूध में जो है उबाल भी आने लग गया है। इसको थोड़ा सा और चलाते रहेंगे। थोड़ी देर इसको और पकाइए जब तक कि इसका दूध का कलर चेंज ना हो जाए, क्योंकि दूध के कलर का चेंज होने का मतलब है कि केसर दूध में अच्छे से मिल गया है। तो फ्रेंड्स देखिए दस से बारह मिनट हो गए हैं और दूध का रंग जो है इस तरह से हल्का सुनहरा हो गया है। अब इस गैस को बंद कर देंगे और हल्का गुनगुना होने पर आपको इसको दूध को पीना है। तो देखिए फ्रेंड्स, ये दूध जो है केसर का बनकर तैयार है और आप देख सकते हैं कि एक ग्लास दूध जो है काफ़ी कम हो गया है क्योंकि इस दूध को हमने अच्छे से पकाया है। तो देखा आपने केसर वाला दूध बनाना कितना आसान था। दिन में एक बार ही आपको केसर वाला दूध पीना चाहिए। अगर आपको प्रेगनेंसी में किस तरह की कॉम्प्लिकेशन है या केसर वाला दूध पीते ही आपको किस तरह की एलर्जी फील होती है, ज़्यादा वॉमिटिंग होती है, तो आप केसर वाला दूध जो है मत पीजिए। तो आई होप आपके लिए वीडियो हेल्पफुल रही होगी। अगर अभी भी आपके कोई सवाल है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में लिखकर पूछ सकते हैं। Thank you for watching.